Hello everyone, my name is Gaurav और जैसे कि आप सबको पता है हम यहाँ पर 11th क्लास की टेक्स्ट बुक के अंदर chapter number six linear inequalities को हम देख रहे हैं। और आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो टॉपिक होने वाला है यहाँ पर graphical solutions of the linear inequality in two variables. मतलब देखिए अभी तक हमने क्या देखा, लीनियर इक्वलिटी के अंदर वन वेरिएबल के बारे में डिस्कस किया था कि वन वेरिएबल आ जाए तो उसकी लीनियर इक्वलिटी को कैसे सॉल्व किया जा सकता है। क्लियर? उसको ग्राफिकल रिप्रेजेंट भी देखा था हमने यहाँ पर, उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी देखे थे यहाँ पर। अब यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, बेसिकली बात करें इस बार हमारे पास क्या होगा, टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन होगी और इस टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन को हमें सॉल्व करना होगा और सॉल्व करते हुए हम उसका क्या करेंगे, ग्राफ बनाएंगे। अब ये ग्राफ कैसे बनाना है, किस तरह से बनाना है, वो सब चीजें हम देखेंगे। क्लियर? लेकिन देखिए इस ग्राफ से रिलेटेड मैं आपको वो चीजें यहाँ पर इंफॉर्मेशन दे देता हूं क्या होगा यहाँ पर ग्राफ के अंदर। देखिए आपके पास पहले मैं यहाँ बात करता हूँ लीनियर इक्वेशन के बारे में। लीनियर इक्वेशन क्या होती है, तो मैं बात करूं टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन के बारे में तो वो आपके पास होती है यहाँ पर a x plus b y और प्लस सी, आपके पास क्या होता है यहाँ पर बात करें इक्वल टू जीरो होता है, ये लीनियर इक्वेशन होती है। अब हम बात कर रहे हैं इनइक्वलिटीज के बारे में, तो इनइक्वलिटीज के अंदर मैं बात करूं यहाँ पर तो ये इक्वल टू अब आपके पास साइन हट जाता है इनइक्वलिटीज के अंदर। तो सर क्या आता है यहाँ पर, या तो आपके पास क्या होता है ग्रेटर देन आ जाता है यहाँ पर जीरो, या फिर लेस देन जीरो आ जाता है, या ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो आ जाता है, या लेस देन इक्वल टू क्या आ जाता है जीरो आ जाता है। ये आपके पास क्या होती है, फोर कंडीशंस आपको देखने को मिलती है। इन फोर कंडीशंस में से कुछ भी आपकी कंडीशंस हो सकती है। क्लियर? अब जब भी आप यहाँ पे ग्राफ बनाते हैं तो ग्राफ से रिलेटेड मैं यहाँ पर बात करूं तो ग्राफ से रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन मैं आपको देता हूं यहाँ पर कि माना कि आपके पास ये ग्राफ है, यस, आपके पास क्या है यहाँ पर ग्राफ होता है। इस ग्राफ के अंदर आपके पास क्या होता है, दो पोर्शन करने होते हैं। अब वो दो पोर्शन कौन करता है यहाँ पर, तो वो दो पोर्शन आपके पास करता है इक्वल टू। माना कि यहाँ पर आपके पास क्या है, यहाँ पर मैंने दिया ए एक्स प्लस यहाँ पर दिया b y plus c equal to zero होती है, ये एक लाइन मिलती है हमें यहाँ पर। यहां से आप क्या करेंगे, दो सॉल्यूशन निकालेंगे। क्या निकालेंगे, दो सॉल्यूशन निकालेंगे। दो सॉल्यूशन निकालने के बाद ये क्या करता है, वो दोनों सॉल्यूशन मिला है, जस्ट लाइक आपके पास ये एक आपके पास सॉल्यूशन हो गया, ये आपके पास क्या होगा दूसरा सॉल्यूशन हो गया। क्लियर? आपके पास दो सॉल्यूशन आ गए, इन दोनों सॉल्यूशन को आपने क्या किया यहाँ पर इस तरह से ज्वाइन कर दिया। तो ज्वाइन करने के बाद आपके पास एक लीनियर इक्वेशन बन गई। क्लियर? इस लीनियर इक्वेशन को बनाने के बाद आपके पास यहाँ पर इस पूरे ग्राफ के बारे में, यस, इस पूरे ग्राफ पेपर के बारे में बात करूं यहाँ पर, इस पूरे ग्राफ पेपर को आपने दो पार्टीशन के अंदर तोड़ दिया। पहला पार्टीशन की बात करूं तो ये आपके पास क्या है, एक लोअर पार्टीशन है जो कि आप यहां पर देख पा रहे हैं। यस, दूसरे पार्टीशन की बात करूं तो ये आपके पास क्या है, अपर पार्टीशन दिख रहा होगा। क्लियर? अब इसमें से कोई एक पार्टीशन आपके लिए ट्रू होगा और वो ट्रू कैसे होने वाला है मैं आपको एग्जांपल के थ्रू बताऊंगा। यहाँ पर ऐसे आपको नहीं समझ में आने वाला कि आ, वो वाला पार्टीशन कैसे ट्रू होगा, लेकिन मैं एग्जांपल के तौर पर बताऊंगा तो आपको बहुत अच्छे ढंग से समझ में आ गया आ जाएगा। क्लियर? तो हमें ये पहले ये जानना है कि ये जो आपके पास ये जो लाइन होती है, मतलब x plus y x plus a x plus b y plus c is equal to zero क्या करती है, आपके पूरे ग्राफ पेपर को दो पार्ट के अंदर तोड़ देती है।
क्लियर। और फिर वो क्या करती है, एक लोअर पार्ट बनाती है, एक अपर पार्ट बनाती है। अच्छा देखिए, यही ग्राफ लाइन आपके पास यदि सीधी होती तो, स्ट्रेट लाइन होती तो फिर क्या होता है, यहाँ पर बात करें तो मान लेते हैं ये आपके पास ग्राफ पेपर है, क्लियर, ये आपके पास क्या है, ग्राफ पेपर है, और इस ग्राफ पेपर को कोई लाइन इस तरह से कट करती है, क्लियर। तो यहाँ पे भी हमारे दो पार्ट बनते हैं, क्या बनते हैं यहाँ पर बात करूं तो ये वाला कौन सा आपका पार्ट है, लेफ्ट साइड वाला पार्ट है, यस, ये आपके पास क्या है, लेफ्ट साइड वाला पार्ट है, और ये हमारे पास क्या है, आपके पास राइट साइड वाला पार्ट होगा। अब इसमें से भी पार्ट में से आ, कोई एक पार्ट आपके पास क्या होगा, ट्रू होगा, और वही पार्ट आपके पास लाई करेगा। अब ये डिपेंड किस पे करेगा, आपकी Inequalities के ऊपर। किसके ऊपर डिपेंड करने वाला है, Inequalities के ऊपर डिपेंड करने वाला है। तो मैं इसको एग्जांपल के तौर पर समझाऊं तो आपको ज्यादा अच्छा लगेगा। यहाँ पर देखिए मैं एग्जांपल ये दे रहा हूं, यहाँ पर देखिए यहाँ पे लिया मैंने two x plus x, two x plus y, yes, two x plus y plus यहाँ पे ले लेता हूँ आपके पास जस्ट लाइक यहाँ पर टू कर देते हैं यहाँ पर, और ग्रेटर देन जीरो ले लेता हूँ। सिंपल है, यस, एक सिंपल लीनियर इक्वेशन ली है मैंने यहाँ पर टू वेरिएबल की, two x plus y plus two is greater than equal to zero, clear. अब जब कभी भी आपके पास इस तरह की इक्वेशन आए, और एक काम करते हैं माइनस कर देते हैं, इधर मैं माइनस टू कर देता हूँ, यस, मैंने मन से बनाया यहाँ पर, ओके, आप भी आ, मन से कुछ भी बना सकते हैं, तो ये मन से मैंने इक्वेशन बनाई है, ओके। तो जस्ट लाइक मैंने बात की है यहाँ पर कि जब भी आपके पास इक्वेशन आए हमें सॉल्व कैसे करना है, यस, हमें Inequalities में से कौन सा पार्ट हमारा ट्रू है, कौन सा पार्ट हमारा फॉल्स है, ये कौन डिसाइड करेगा, तो ये आप डिसाइड करेंगे। कैसे करेंगे, पहले अपने दिमाग के अंदर, जैसे भी मैंने आपको बोला था कि ये आपका एक बहुत बड़ा दिमाग है, यस, ये आपका क्या है, दिमाग है जिसके अंदर आप काम करते हैं Inequalities के रिलेटेड। अब इस दिमाग के अंदर मैं बात करूं तो आपको क्या करना है, ये ग्रेटर देन का साइन भूल जाना है, यस, ये जो ग्रेटर देन इक्वल टू या लेस देन इक्वल टू जो भी साइन लगा इसको भूल जाओ, तो इसको भूल गए। इसको भूल जाने के बाद आप क्या क्या दिखेगा, यहाँ पर इक्वल टू का साइन दिखेगा मुझे यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर दिखूंगा two x plus y equal to two लिख सकता हूँ यहाँ पर, माइनस टू को उधर भेज दिया तो प्लस टू हो जाएगा, तो, तो ये लिख सकता हूँ, ये मेरे दिमाग ने बोला यहाँ पर, यस, मैं भूल गया, दिमाग के अंदर ही काम कर रहा हूँ यहाँ पर। आ, फिर इसने बोला कि आप यहाँ से दो, आप क्या तीन चार जितने पॉइंट निकालने निकाल सकते हैं। तो मैं कैसे निकाल सकता हूँ पहला पॉइंट, पहला पॉइंट यहाँ पे एक निकाल सकता हूँ कि यदि मैं x जीरो रखूं तो y की वैल्यू मुझे क्या मिलेगी, यहाँ पर टू मिलेगी, और यदि मैं y को जीरो कर देता हूँ यहाँ पर, x कॉमा y तो निकालते हैं आप यहाँ पर, यस, कोऑर्डिनेट x कॉमा y निकालते हैं ना, तो यदि मैं y को जीरो कर दूं तो x की वैल्यू कितनी मिलेगी मुझे, वन मिलने वाली है, clear. Two x is equal to two, two से डिवाइड करेंगे तो वन हो गया, यस, ये दो वैल्यू मिलेगी। तो मेरे दिमाग ने ये दो बातें बोली है, तो उन्होंने बोला, आ, मैंने बोला ठीक है आपके दिमाग ने जो भी बात बोली है इसको एक और छोटे से दिमाग में बंद कर देते हैं, क्लियर। तो मैंने यहाँ पे दिमाग के अंदर ये दोनों बातें बंद कर दी है, आ, मेरे दिमाग के अंदर ही रखी, अभी तक कुछ नहीं किया, ओके। अब मैं यहाँ पे इसका रिजल्ट निकालने जा रहा हूँ, देखिए कैसे निकाल सकते हैं। तो पहले मैं बनाऊंगा ग्राफ, तो ये मेरा हो गया graph paper, just like normal graph paper है मेरा, ओके। अब इस ग्राफ पेपर के अंदर मैं बात करूं, यहाँ पर मुझे लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहाँ पर एक्स डैश एक्सिस है यहाँ पर, ओके, यहाँ पर आपके पास क्या है, एक्स एक्सिस है। देन बात करूं ये आपके पास क्या है, वाई एक्सिस है। देन ये आपके पास क्या है, वाई डैश एक्सिस है, क्लियर। ये आपके पास कुछ इस तरह से।
अब आ, मेरे दिमाग ने बोला था कि ये दो पॉइंट आपने निकाल के दिए हैं, इन दोनों को प्लॉट कर दीजिए। तो इन दोनों को प्लॉट करें तो ये क्या है, जीरो कॉमा टू पे है। जीरो कॉमा टू मतलब आपके पास बात करें एक्स के अंदर आपके पास जीरो है और वाई के अंदर आपके पास क्या है, टू है, तो ये पॉइंट आपके पास कहीं मिल जाएगा। ये वन पॉइंट मान लेते हो तो ये टू पॉइंट हो गया। और इसने बोला यहाँ पर वाई के अंदर जीरो और एक्स के अंदर कितना है, यहाँ बात करें वन, एक्स के अंदर वन की बात करें तो ये आपके पास वन, देन ये टू, ये वन देन टू, ये वन एंड देन टू, ये मिला मेरे को। क्लियर? कौन कौन से दो पॉइंट मिल गए यहाँ पर, एक ये पॉइंट मिला और एक ये पॉइंट मिल गया। क्लियर? जीरो कॉमा टू ऊपर वाला एंड वन कॉमा जीरो नीचे वाला। अब मैंने क्या किया यहाँ पर इन दोनों को ज्वाइन कर लिया। अब इन दोनों को ज्वाइन करने के पीछे भी मेरी एक खासियत है, मैं उसको बाद में बताऊंगा यहाँ पर क्या करना है आपको, केवल एक इसी इक्वेशन के अंदर बता दूंगा। यहाँ पर देखिए पहला यहाँ पर आपके पास दो केसेस काम करते हैं। पहले देखिए एक जो पेयर होते हैं ना, इनइक्वलिटीज के जो पेयर्स होते हैं उसके बारे में बात करूं तो एक जो पेयर होते हैं वो होता है ग्रेटर देन और लेस देन, केवल सिंपल सिंपल से, और एक जो पेयर होते हैं वो ग्रेटर देन इक्वल टू भी होते हैं और लेस देन इक्वल टू भी होते हैं। क्लियर? ये दो पेयर्स होते हैं आपके पास यहाँ पर। अब यहाँ पे पेयर्स कौन सा लगा है, ग्रेटर देन का साइन लगा है, केवल इक्वल टू का साइन है ही नहीं। अब जब इक्वल टू का साइन नहीं है तो आपको यहाँ पे कैसी लाइन बनानी है, डैश लाइन बनानी है। यस, आपको हार्ड लाइन नहीं बनानी है। कैसी लाइन बनाओगे आप, यहाँ पर डैश लाइन बनाओगे। उसके पीछे की कहानी भी मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कि डैश लाइन क्यों बनानी है। और डैश लाइन बनाते हुए थिंग गलत बन गया यहाँ पर, मैं बना देता हूँ राइट इस तरह से। क्लियर? ये एग्जैक्ट निकलेगा आपके पास, इस तरह से बना देनी है। क्लियर? अब जैसे यहाँ पे बात करें तो एक पॉइंट यहाँ से कट किया, एक पॉइंट यहाँ से कट कर दिया अभी तक। डैश लाइन के पीछे की कहानी मैं आपको बताऊं यहाँ पर। तो जब हमने यहाँ पर मैं बात करूं किसके बारे में, यहाँ पर जब हमने सिंगल वेरिएबल के अंदर बात की थी तो सिंगल वेरिएबल के अंदर मैंने आपको बोला था कि जब आपके पास ये वाले जो आपके साइन होते हैं, इस वाले साइन के अंदर जो आप यहाँ पर ओ बनाते हैं यहाँ पर, वो ओ आपके पास क्या होना चाहिए, ओपन होने चाहिए। क्लियर? और जब मैं इसकी बात करता हूं, इनकी बात करता हूं यहाँ पर, तो इनके अंदर हम क्या बनाते हैं, सॉलिड बनाते हैं। सॉलिड क्यों बनाते हैं, क्योंकि इसके अंदर इक्वल टू पार्ट वाला भी हमारे पास क्या शामिल है, इसके अंदर इक्वल टू पार्ट हमारे पास शामिल नहीं है। तो सेम कंडीशन हमारे पास इस वाली इक्वेशन के अंदर भी है। इस वाली इक्वेशन के साथ क्या है कि यदि आपके पास जहां जहां ये इक्वल टू जीरो हो रहा है पॉइंट, वो पॉइंट हमारे साथ नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि यहां पर इक्वल टू का साइन ही नहीं है। तो जब वो ये लाइन में ड्रॉ करूंगा इससे रिलेटेड, तो ये इस लाइन के जो बी पॉइंट होंगे वो हमारे साथ नहीं है, तो हमारे साथ नहीं है तो उसको हमने डैश लाइन से शो कर दिया। क्लियर? यदि यहां पर आपके पास इक्वल टू का साइन होता, इक्वल टू का साइन होता तो मैं यहां पे क्या बनाता, सॉलिड लाइन बनाता, यहां पर डैश लाइन का यूज नहीं करता। ये अपने दिमाग में डाल दीजिएगा कि आपके पास डैश लाइन का यूज कब करना है और आपके पास यहां पर सॉलिड लाइन का यूज कहां करना है। यदि आपके पास इक्वल टू का साइन है तो आप बेसिकली यहां पर क्या कर सकते हैं, सॉलिड लाइन का यूज कर सकते हैं। इक्वल टू का साइन नहीं है तो आपको डैश लाइन का यहां पर क्या करना पड़ेगा, यूज करना पड़ेगा।
क्लियर। अब जरा बात करते हैं यहाँ पर कि अब हमें रीजन कौन देने वाला है, क्योंकि यहाँ पर हमारे ग्राफ को दो पार्ट के अंदर बांट दिया है यहाँ पर। अब रीजन कौन देगा, तो रीजन आपको ये वाली इक्वेशन देगी। कैसे देगी यहाँ पर, अब देखिए आप क्या करें यहाँ पर, आप क्या करें यहाँ पर सिंपल सा यहाँ से एक पॉइंट उठा ले, मतलब ये जो आपके पास एरिया ना, ये वाला जितना भी एरिया आया आपके पास यहाँ से यहाँ तक का, इस पूरे एरिया में से कोई भी एक पॉइंट उठा ले, आपकी जो भी इच्छा है। तो मेरी इच्छा मैक्सिमम टू मैक्सिमम रहती है जीरो कॉमा जीरो ही रहती है, क्योंकि ये सबसे सिंपल पॉइंट होता है और ये सबसे आसान भी होता है यहाँ पर। तो मेरे को जीरो कॉमा जीरो पसंद है तो मैं जीरो कॉमा जीरो उठाता हूँ। दूसरा उस तरफ से यदि मैं बात करूँ यहाँ पर, तो ये लाइन के उस तरफ है यहाँ पर, ये zero comma two, two comma zero भी आपके पास उस तरफ है, तो मैं दो पॉइंट उठा लिए यहाँ पर। ओके, अब दो पॉइंट उठा लिए और दोनों पॉइंट को उठा के आप क्या करें, इसमें से रख दें, इसमें क्या करें, रख दें, पुट करें। तो देखिए यहाँ पर मैं पहले यूज करूंगा जीरो कॉमा जीरो के बारे में, जीरो कॉमा जीरो पुट करूंगा तो देखिए आएगा जीरो आएगा, देन आपका जीरो आएगा, then minus two is greater than zero, ये आएगी आपके पास। क्या minus two greater than zero हो सकता है? क्या ये पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है। अच्छा देखिए उस तरफ लेके चलते हैं, इस कहानी को उस तरफ लेके चलते हैं, उस तरफ लेके चले हैं तो आपके पास क्या आएगा, यहां पर बात करें जीरो, सॉरी टू कॉमा क्या आएगा, जीरो आएगा, क्या आएगा, टू कॉमा जीरो आएगा। अब टू कॉमा जीरो को पुट करें तो कर दीजिए यहाँ पर, तो क्या आएगा two into two, yes two into two plus आपके पास क्या आएगा जीरो, देन माइनस का टू आपके पास क्या होगा greater than zero. Two into two कितना हो गया फोर, फोर में से टू को आप लेस कर देंगे तो कितना आ गया आपके पास यहाँ पर टू ग्रेटर देन जीरो, तो आपके पास रिजल्ट क्या आया टू ग्रेटर देन जीरो। क्या ये ट्रू है? बिल्कुल true greater than zero, two greater than zero होता ही होता है। यस जीरो जो टू जो है वो जीरो से बड़ा होता है, लेकिन माइनस टू आपके पास जीरो से बड़ा नहीं होता। ये आपके पास रॉन्ग कंडीशन है, ये आपके पास राइट कंडीशन है। क्लियर, ये आपके पास क्या राइट है और ये रॉन्ग है। इसका मतलब क्या हुआ, ये वाला जो पॉइंट है वो इसको क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। ये वाला पॉइंट क्या कर रहा है, इसको सेटिस्फाई कर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, वो पॉइंट सेटिस्फाई कर रहा है तो उसका जो एरिया है, अब उसका एरिया कौन कौन सा है जरा बात करें यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर एरिया बनाने जा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए मैं दूसरे कलर से बनाऊंगा, यहाँ पर ब्लू कलर से एरिया बनाने जा रहा हूँ। इसका जो एरिया, एरिया मतलब ये वाला एरिया, यस ये वाला पूरा का पूरा एरिया क्या है उसी का है, और ये इनइक्वलिटी का क्या है, सॉल्यूशन है। ये क्या है, इनइक्वलिटी का सॉल्यूशन है। इनइक्वलिटी का सॉल्यूशन क्या बोल रहा है यहाँ पर कि आपकी जो ये टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन है, इस टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन का आपको क्या बनाना है, ग्राफ बनाना है। तो कैसे बना सकते हैं यहाँ पर और उसके सॉल्यूशन को कैसे दे सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, अपने माइंड में गया, माइंड में जाके मैंने यहाँ पे क्या किया, उसके सॉल्यूशन निकाले दो, कोई भी दो सॉल्यूशन निकाले, दो सॉल्यूशन निकाल के पहले मैंने क्या किया, उसकी एक लाइन बना दी सिंपल सी। फिर मैंने लाइन बनाते वक्त भी मैंने डिसाइड किया, मतलब जो मैंने सोचा यहाँ पर क्या हो सकता है लाइन बनाने का, तो यहाँ पे मैंने साइन को देखा, साइन के अंदर इक्वल टू नहीं है, तो इक्वल टू नहीं है तो मैंने क्या किया, डैश लाइन का यहाँ पर क्या किया, यूज कर लिया। क्लियर, ये मेरा हो चुका है। देन उसके बाद मैं यहाँ पे बोला कि अब यहाँ पर दो एरिया बन चुके, कौन सा एरिया सही है, तो सही वाला एरिया मैंने क्या किया, यहाँ पर उस वाले एरिया से एक पॉइंट को पिक किया, नीचे वाले एरिया से मैंने क्या किया, एक पॉइंट को पिक किया और पिक करने के बाद यहाँ पर रख दिया मैंने, यस यहाँ पर मैंने रखा, यहाँ पर मैंने रख दिया।
तो फाइनल आंसर मेरे को देखने को मिला कि उस वाले एरिया से मैंने जो भी पॉइंट उठाया वो यहाँ पे ट्रू आ रहा है, मतलब यहाँ पर उसको सेटिस्फाई कर रहा है। तो Inequalities क्या बोलती है जरा यहाँ देखें कि यहाँ पर उस वाले एरिया से आप कोई भी पॉइंट उठाएंगे, उस वाले एरिया से आप कोई भी पॉइंट उठाएंगे तो वो आपको पॉइंट, यस, वो जो पॉइंट होगा आपके पास, जो पॉइंट रखने के बाद जो सॉल्यूशन आएगा आपके पास वहां पे, वो ग्रेटर देन जीरो ही मिलने वाले हैं। क्या मिलने वाले हैं? ग्रेटर देन जीरो मिलने वाले हैं। अब जब ग्रेटर देन जीरो मिलने वाले हैं तो वो आपके पास क्या है? ट्रू है। और Inequalities के अंदर मैंने आपको पहले ही बताया था एग्जैक्ट वैल्यू नहीं मिलती है हमें, एक पूरी की पूरी क्या मिलती है? एक रेंज मिलती है। यस, पूरी की पूरी क्या मिलती है हमें यहाँ पर? एक रेंज देखने को मिलती है। तो यहां पर आप रेंज क्या बोलेंगे कि ये जो लाइन है, यस, ये जो लाइन है आपके पास, इस लाइन के उस तरफ, इस लाइन के उस तरफ वाले इलाके के अंदर क्या है, इसका सॉल्यूशन है। आप चाहें वहां से कोई भी पॉइंट उठाएं, इसके अंदर रखें, इसका रिजल्ट ऑलवेज क्या आएगा, यहां पर ट्रू आएगा। यस, ये इस इक्वेशन को क्या करेगी, सेटिस्फाई करेगी। क्लियर? तो इस तरह से आपको क्या बनाना होता है, एक रीजन बनाना होता है। क्लियर? ये रीजन आप चाहें तो डॉट से बना सकते हैं, ये रीजन चाहें तो आप यहाँ पर इस लाइनों का यूज करते हुए बना सकते हैं, लेकिन आपको क्या बनाना पड़ता है, एक रीजन बनाना पड़ता है, एक रीजन देना होता है कि हाँ ये रीजन वाला इलाका क्या है, उसका है। यस, ये उसको सेटिस्फाई करता है और ये उसी के साथ काम करेगा। क्लियर हो गया यहाँ पर? ओके, एक और एग्जांपल दे देता हूं ताकि आपको और ज्यादा क्लियर हो जाए यहाँ पर। ओके, तो देखिए एग्जाम्पल क्या है, जरा देखिए। मैं यहाँ पर देता हूँ एग्जाम्पल, जस्ट लाइक यहाँ पर लिया मैंने, यहाँ पर आ, यहाँ पर ले लिया x plus y, yes, simple से x plus y greater than आपके पास क्या हो गया यहाँ पर इक्वल टू ले लेते हैं। चलो एक काम करते हैं, लेस देन इक्वल टू ले लेते हैं यहाँ पर जीरो। पिछली बार क्या लिया था हमने यहाँ पर ग्रेटर देन लिया था, इस बार लेस देन इक्वल टू भी ले लेते हैं। क्लियर? ये भी आपके पास टू वेरिएबल इक्वेशन है, सिंपल सी है आपके पास यहाँ पर। ओके, तो मैं अपने क्या करूंगा यहाँ पर माइंड में जाऊंगा, माइंड में जाके मैंने इनसे पूछा कि यहाँ पे साइन कौन सा है, तो बोले यहाँ पे कुछ अजीब सा साइन है, आप इक्वल टू मान लीजिए। तो यहाँ पर मैंने x प्लस वाई को क्या मान लिया, इक्वल टू जीरो मान लिया। ओके, तो यहाँ पर यदि मैं पॉइंट निकालने चलूं तो क्या क्या होंगे यहाँ पर, तो x is equal to zero रखा तो मुझे y is equal to ये क्या मिल गया, यहाँ पर जीरो मिल गया। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की हमें जरूरत पड़ने वाली है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की जरूरत पड़े यहाँ पर, तो आप x और y के देख सकते हैं क्या रखेंगे यहाँ पर। आ, दूसरा पॉइंट यहाँ पर यदि मैं आ, x की वैल्यू यहाँ पर रखूँ माइनस वन, यस, x की वैल्यू क्या रखूँ यहाँ पर माइनस वन रखता हूँ, तो y की वैल्यू मुझे क्या मिलेगी यहाँ पे प्लस वन मिलेगी, तो ये भी आपका क्या है जीरो है। देन यहाँ पे बात करें x is equal to क्या है माइनस वाई है एक तरीके से। यस, x की वैल्यू आप यहाँ पर पॉजिटिव डालते हैं तो y की वैल्यू क्या मिलती है यहाँ पर नेगेटिव मिलती है, y की वैल्यू नेगेटिव डालेंगे तो x की वैल्यू क्या मिलेगी पॉजिटिव मिलेगी। सेम कंडीशन है यहाँ पर, तो ये आपका जैसे यहाँ पर आपने डाला वन, देन आपको मिला माइनस वन। क्लियर? इस तरह से मेरे माइंड ने ये तीन चार जवाब दे दिए हैं। क्लियर? और मैं इस तीन चार जवाब के ऊपर ही काम करूंगा यहाँ पर। ओके, ये मेरे माइंड को छोटा कर देता हूँ। ओके, अब मैं क्या करूँ यहाँ पर ग्राफ बना लेता हूँ फिर से। ग्राफ बना लिया तो ये मेरा मेन ग्राफ हो गया।
ओके, ये मेरा मेन ग्राफ हो गया। देन आपके पास बात करें, ये आपके पास क्या हो गया, वाई एक्सिस हो गया। देन ये आपके पास क्या हो गया, वाई डैश एक्सिस हो गया। क्लियर। यहाँ बात करें, ये एक्स एक्सिस है आपके पास यहाँ पर positive, x dash axis sorry, ये आपके पास क्या है, एक्स एक्सिस है। क्लियर, ये सेंटर पॉइंट आपके पास हो गया। क्लियर, अब हमें तीन पॉइंट चाहिए, तो पहला पॉइंट क्या है, जीरो कॉमा जीरो। पहला पॉइंट क्या है, zero comma zero, zero comma zero this point है आपके पास। दूसरा पॉइंट क्या है आपके पास यहाँ पर, minus one comma one, minus one comma one मतलब बात करें ये माइनस वन देन ये वन, तो इसको मिला के यहाँ कहीं पॉइंट आएगा। अ, दूसरा पॉइंट है one comma minus one, and one comma minus one की बात करें तो अ, इस बार मैंने यहाँ पर देखिए ये वन ले लिया एंड ये आपके पास क्या ले लिया, माइनस वन ले लिया, दोनों को मिला के बात करेंगे तो ये आपके पास पॉइंट हो गया। क्लियर, ये हमारे माइंड और हमारे जितनी भी कहानी है उसको हमने सेटिस्फाई किया। अब चले यहाँ पर लाइन के ऊपर कि लाइन बनानी है, कैसी बनाई यहाँ पर। अब पहले मैं देखूंगा यहाँ पर इक्वल टू का साइन भी सेटिस्फाई कर रहा है, इक्वल टू साइन भी सेटिस्फाई कर रहा है। अच्छा, इक्वल टू साइन आ रहा है तो मुझे सॉलिड लाइन बनानी चाहिए, बिल्कुल बनानी चाहिए। क्यों बनानी चाहिए? क्योंकि यदि आप इस लाइन में से, इस लाइन में से कोई भी एक पॉइंट उठाएंगे, जस्ट लाइक देखिए पहले वाले में क्या हो रहा था, यहाँ पर इस लाइन का कोई भी एक पॉइंट उठाते, जैसे वन कॉमा जीरो उठा रहे थे आप यहाँ पर, तो वन कॉमा जीरो इसके अंदर पुट कीजिए, वन कॉमा क्या करिए, जीरो पुट कीजिए, तो क्या है टू इंटू वन प्लस आपके पास क्या हो गया जीरो माइनस टू, आपके पास क्या ग्रेटर देन जीरो। क्लियर, यहाँ पर कितना हो गया two and two minus two, मतलब आपके पास क्या आ रहा है जीरो ग्रेटर देन जीरो। क्या जीरो ग्रेटर देन जीरो होता है क्या? नहीं, जीरो इक्वल टू जीरो होता है, ग्रेटर देन थोड़ी ना होता है। यस, तो यहाँ पे भी वही केसेस होने वाला है यहाँ पर कि आप जीरो कॉमा जीरो रखिए, जीरो कॉमा जीरो रखेंगे तो zero plus zero is less than equal to zero, मतलब हो गया zero less than जी इक्वल टू जीरो। आ, क्या लेस देन होता है क्या? नहीं, लेकिन वहां पे एक अल्टरनेटिव साइन लिखा है, वो है equal to. Yes, alternative sign लगा हुआ है, वो क्या है आपका इक्वल टू, तो जीरो इक्वल टू जीरो तो सेटिस्फाई करता है, तो ये सेटिस्फाई करेगा। और ये इसको वजह से हम क्या बनाएंगे यहाँ पर एक सॉलिड लाइन बनाएंगे। और मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, एक ब्लैक कलर की सॉलिड लाइन बनाने वाला हूँ यहाँ पर, जो कि इन तीनों लाइन से, इन तीनों पॉइंट से क्या करेगी, पास ऑन करेगी। और ये हो गई हमारी पास ऑन करती हुई लाइन। डन, ओके। इतना डन होने के बाद अब हमारे पास आ गया है रीजन कौन सा सर लें। आपने बोला सर जीरो कॉमा जीरो ले लिया तो आपका तो रीजन आ गया। अब मेरा जो रीजन है वो कौन सा होगा, यहाँ पे वो सेटिस्फाई करना पड़ेगा। तो वो सेटिस्फाई करना बहुत आसान है। देखिए इस, इस लाइन के अंदर मैं बात करूं तो ये दो लाइन के अंदर पार्टीशन कर रही है, एक अपर पार्ट हो गया और एक लोअर पार्ट हो गया। अपर पार्ट के अंदर बात करें तो यहां से ये वाला पॉइंट आप उठा सकते हैं और इस वाले पॉइंट से ये वाला पॉइंट आप उठा सकते हैं। वैसे उठाने में तो आप कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने दो पॉइंट उठा लिए यहाँ पर। और पहला पॉइंट क्या लिया है यहाँ पर, वन कॉमा वन लिया है, वन कॉमा वन लिया है। और दूसरा पॉइंट लिया है मैंने यहाँ पर minus one comma minus one.
क्लियर। अब जब मैंने वन कॉमा वन ले लिया है, इस वन कॉमा वन को इसके अंदर रखता हूँ, वन कॉमा वन को रखा तो देखिए आपके पास क्या आ रहा है, जरा देखिए यहाँ पर, तो आपके पास आ रहा है one plus one less than equal to zero. One plus one कितना हो गया, two less than equal to zero. क्या two less than equal to zero होता है क्या, कभी लाइफ में होता है क्या? नहीं। आ, तो आपके पास ये हो गया आपके पास क्या, रॉन्ग। क्लियर। अच्छा इसकी बात करते हैं यहाँ पर, इसकी बात कर लेते हैं यहाँ पर। देखिए माइनस वन और उसके बाद आएगा प्लस और उसके बाद हो गया माइनस वन, यस, और ये हो गया less than equal to zero. Clear. ये माइनस वन माइनस हो गया plus, then minus one minus one less than equal to zero, तो माइनस माइनस कितना हो गया, माइनस का two less than equal to क्या हो गया zero, minus two less than equal to zero मतलब माइनस टू क्या है, जीरो से छोटा है। इट्स ट्रू, तो ये तो ट्रू है, ये ट्रू आ गया, इसका मतलब क्या हो गया, ये वाला पॉइंट इसको सेटिस्फाई कर गया इस इक्वेशन को। अब जब ये कर गया तो इसका जो एरिया है, इसका जो इलाका है, उस एरिया के जितने भी आपके पास पॉइंट है वो उसको सेटिस्फाई करेंगे। अब वो उसको सेटिस्फाई करेंगे तो मैं ब्लू कलर से उसको सेटिस्फाई लाइन को बना लेता हूँ यहाँ पर कि ये जो एरिया है वो सब इसी का है, यस, इस इक्वेशन का एरिया है, यस, ये तो आपको एरिया को दिखाता है, मतलब एक रीजन को दिखाता है। क्लियर। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा कि लीनियर Graphical Solution आप कैसे बना सकते हैं और सॉल्यूशन कैसे दे सकते हैं आपके पास किसी भी टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन के बारे में। क्लियर। तो इस तरह से आप अपना यहाँ पर सॉल्यूशन दे सकते हैं। क्लियर। तो अब हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो लेक्चर के ऊपर, जहां पर बेसिकली इससे रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन करने से और ज्यादा क्लियर हो जाती है चीजें, यस, और ज्यादा क्लियर हो जाएगी कि हम कैसे कैसे यहाँ पर अलग अलग इनइक्वलिटीज आती है तो कैसे हम उसके सॉल्यूशन दे सकते हैं। क्लियर। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के अंदर। Till then good bye.